दोस्तों कुछ दिनों पहले मैंने एक laptop लिया था, for the first time मैंने एक refurbished laptop लिया था, या फिर कोई भी product हो refurbished लिया हुआ था, मुझे देखना था कि भाई ये refurbished products होते कैसे हैं, और मेरा जो experience था, बहुत ही अच्छा था, in fact मैंने उस laptop का unboxing किया हुआ है, जरूर देखिए, मैंन बाई किया था इस laptop को two good website से, जो एक flip card की subsidiary है, जहां पर refurbished products मिलते हैं, इस वीडियो में मैं बताने वाला हुँ आपको refurbished products क्या होते हैं, used products से कैसे अलग होते हैं, और आपने क्या-क्या करना चाहिए, क्या refurbished product अगर आप खरीदोगे, तो अच्छी deal मिलेगी, let's find out, व जैसे दोस्तों, सबसे पहले तो जानले एक अच्छी deal होती क्या है, किसी-किसी को durability बहुत important होती है, किसी-किसी को price point जो होता है, कि कितने price पे कोई चीज मिलती है, वो बहुत important होता है, लेकिन मेरे हिसाब से अगर देखा गया, तो overall package, कोई भी product लो, आप laptop लो, आप smartphone लो, जो किस price पे मिलता है, और वो क्या offer कर रहा है, durability के हिसाब से, specifications के हिसाब से, price point के हिसाब से, वो सब देखके, अगर अच्छे price पे मिल रहा है, that is a good deal. For example, दोस्तो, हमने जो laptop लिया था, जी हाँ, Lenovo का जो IdeaPad laptop था, उसकी actual price कुछ 50,000 है, हमें मिला कुछ 37,000, 38,000 को, और मैं पिछले कुछ जिनों से इस्तेमाल कर रहा हूँ, it is new, like new ही है, वो कुछ difference मुझे तो महसूस नहीं हुआ, उपर कुछ marks वगेरे थे, छोटे से वो भी नहीं दिख रहे थे, it was absolutely like new, इसका मतलब मैंने 15,000, 12,000, 13,000 रुपए बचाए, and I still got something that is like new, अब दोस्तो, आप अगर two good website के उपर देखोगे, आप जब refurbished product बाइ कर रहे हो, उसमें भी चार अलग-अलग प्रकार होते हैं, like new, superb, very good, and good, basically यह अलग-अलग conditions होते हैं, like new य condition, तो दोस्तों यह ऐसे अलग-अलग conditions होते हैं, और उसके price भी उसी के हिसाब से होते हैं, जैसे like new का थोड़ा ज्यादा होगा, original price से कम होगा, लेकिन थोड़ा ज्यादा होगा, superb का और थोड़ा कम, very good का और कम, and good का सबसे कम, इन products के जो condition होते हैं, उसके basis पे भी warranty होती है मतलब 6 महिने तक आपको refurbished products में warranty भी मिलते हैं, आप generally used product जब खरीदने जाते हो, तो उसके उपर warranty नहीं होती है, आपने ले लिया, अगले दिन अगर खराब हो गया, gone, पैसे गए, refurbished के साथ यह नहीं होता है, अगर आपके पास कोई defective product आया, तो आप 6 महिने में return भी कर सकते हो, क्योंकि उसके उपर warranty होती है, और एक important बात, refurbished products के बारे में, उन्हें check किया जाता है, जैसे 2 good website जो है, यह check करती है, 47 अलग-अलग parameters, कोई भी device हो, smartphone हो, laptop हो, अलग-अलग checks होते हैं, जिसकी वज़से उसका जो quality, उसकी जो condition है, वो पता चलती है, और उसके बाद ऐसे नहीं है, तो refurbished एक बहुत ही अच्छा option होता है, जो आपको quality के साथ मिलता है, warranty के साथ मिलता है, checks के साथ मिलता है, which is a great thing. फाइनली दोस्तों, यही बताना था कि मेरा experience जो refurbished products के साथ राज, too good website के उपर से बहुत ही अच्छा था, अगर आप भी देख रहे हो refurbished product खरीदना, तो ज़रूर जाके too good website पे देखिए, वैसे उनके बहुत सरे amazing deals वगेरे भी होते हैं, discounts भी होते हैं, जैसे flip card पे होते ह वैसे too good पे होते हैं, आप lucky हो तो कभी-कभी आपको बहुत ही अच्छी deal मिल जाएगी, चले होस्तों, अगर आपको refurbished products के बारे में कोई और सवाल हो, तो ज़रूर हमें comment section में पूछिएगा, चले होस्तों, इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो तक keep tracking,